नमस्कार, मैं श्रीमिति अरुना तिवाली, शाष्की पूरमादे मीट शाला बिठी आसे, इसी राठी द्वारा संचाली पढ़ाई तुहर द्वार कारीकर्म के अंतरगत, आज कक्षा चठ्वी, हींदी, पाट साथ, समय नियोजन कराने वाली हूँ, सभी बच्चों का इस सिनास में स्वागत है, आप सभी जो है, आज हमारे साथ, हम सब मिलकर के समय का नियोजन कैसे कर इस सीखेंगे, समय- नियोजन कैसे हुटा, नियोजन का मतलब है, उसको सही तरीके से उपयोव मिलाने के लिए रुशेथ करना है, आए, देखते ही, इसके लेखत है, श्रीस स प्रस्तुत पार्थ में लेखक श्री समर बहादूर सिंग में माना जीवन के लिए समय नियूजन की आवश्यक्ता तथा उसके महत्पों को बताते गुए सपश्ट किया है कि अपनी व्यस्तता का प्रदर्शन करने वाले ही समय के अभाव का लेखक का कहना है कि ऐसे लोग जो कि यह दिखावा करना चालते हैं कि विए बहुत जीजादा बिजी है तो वही लोग इसा भ Huanghaha करते हैं कि उनके पास समय नहीं है समय की मत्त्रब girl का ने कम अश्म्य एकी समय वास्ताओं में किसह के पास नहीं होता है ऐसा तो होता ही नहीं है क्योंकि ये जो पुरे दिन भर दिन रात ला करके 24 घंटे सखी के पास होते हैं लेकिन इसी में कुछ लोग बहुत ज्यादा काम कर जाते हैं और कुछ लोग के वह समय की कमी का बहाना बनाते हैं वास्तव में जो अपने कर्व के प्रति निष्ठा वान होते हैं वे अध्यदिक व्यस्त रहते हुदे ही अपने सभी कारें के लिए समय निकाद ही लेते हैं वास्तविक्ता ये है लेखत की हिसार से कि ऐसे लोग जो अपने कारे के प्रति जिन्की निश्ठा होती है जिनकी अंदर से इच्छा होती है कि वे अपने कारे को पीछे तरीके से करें, वे अपने कारे को कितने भी वियस्त हो, कितने भी अधिक कारियों का बोजुन के उपर हो, फिर ही वे उसके लिए समय निकार रहे हैं। गांधी जी और नेहरू जी का उदाहरन देते हुए, लेखत ने विद्यार्थियों को ही समय नियोजन ये तू प्रेवरित किया है। जीवन में सुख, सम्रदी और सफलता उन्ही को मेंती है, जो समय की गद्र करते हैं। जिसने समय के कीमत को जो पहचानते हैं, जिसने पहचान लिया, उन्हें ही सुख, सम्रदी और सफलता अपने जीवन में में मेंती है। आईए आगे पार्ट में देखते हैं। हम अपसर शिकायद किया करते हैं समय के अभाव की लेखक कह रहा है कि हम सभी किसी भी महत्वपुन कारिक के छूट जाने के लिए ऐसी ही शिकायतें करते हैं कि हमें समय नहीं मिला यह हमारे पास समय ही नहीं था समय के अभाव की, समय ना मिलेगी पत्र का उत्तर ना दे सका, समय अभाव के कारण कसरत नहीं कर सकता, समय नमिलने की काम. यानि कि कोई यह काम इसे मैं चिट्ट्र नहीं लिए, पत्र का उत्तर नहीं लिए सही समय पे, प espectार नहीं किया, जिन निम छूट गया, ये सब को हमुझार बता देते हैं समय! समय नहीं था हमारे पास, कि समय ही नहीं था इसलिए ये काम हम ने, मतलब हमसे छूट गया, हम नहीं कर पाये इसको कि यदि हम सही ढग से आत्मी विश्रेशन करें, हम खुद को टटो लें, ये देखें सही तरीके से तो पायेंगे कि हमारी ये शिकायतें अकसर गलत होती हैं, हमारी ये शिकायतें लगभक हमेशा ही गलत होती हैं, हम अपने को समझ नहीं पाते हैं, और तभी ऐसे शिकायतें करते हैं इसमें कारण क्या है? कि हम खुद को ही नहीं समझ पाते हैं, नहीं हमारे व्यावश्यत क्या है? क्या हमें कब करना चाहिए? इसलिए हम ऐसी शिकायते करते हैं. यह हमारा आलस्यत है. भास्तव में क्या है? यह हमारा आलस्यत है. हम समय का सदुप्योग नहीं करते हैं. आलस्य पते रते ही है, जिस विच थो आब्भाव की दुखाई रिया करता है। ये हमारा आलस्तित है, आलस्तिती ही कमी को बेहीर क्मा, रोता रहता है। वस्त्तout कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है, जो वयाश्ततावों के बीच भी उन काम अपुलना कर सके जिसे वह करनेवें लुठ ships लेक्त गैने साथ वासताब में ऐसाषहती नहीं है जोकी दूसरे काम्ने व्यस्त होने के कारण ऐसे काम को ना कर सके जिसको करने की अंतर्मन से इच्छा है जो जरूरी है जो करने के लिए वह उतार हो चैसे की जो काम तुम्हें बच्चों को ही पसंद होता है, जिसे मान वो क्रिकेट खेलना है, किसी का वान पसंद काम है, पर उसको खेलना है, उसने तैय किया है कि 3-5 आज तो क्रिकेट खेलना है, तो चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे कुछ भी करना पड़े, वो 3-5 क्रिकेट अवश्य कि नंट birth नहीं एल है मुलाकात करुते थे कितनी गंभीर समस्या आपर सहकर्मियों से विचार विमर्ष करते थे, कितनी सभा सोसाइटियों में जाते थे, फिर भी वे अपने वियस्त जीवन में से कुछ समय अपने दैनिक व्यायाम और मनोरंजन के लिए भी निकाल लेते थे, यानि कि वो तो प्रधान मंतरी थे पुरे देश के, कितनी सारी फाइलें आती थी, उनको पढ़ना, वो सही हैं, गलत हैं, इसको जज़ करना, फिर उन पर साइन करना, सब को निप्टाते थे, मीटिंग रहती थी, कितने लोगों से मिलना होता था, अपने साथ काम करने वालों से सलाह मश्विरा करते थे, कितने सारे सभाओं में उद्गाटन करने जाते थे, सोसाइटियों में जाते थे, फिर भी इतना बोज होने के बावजूद भी प्रती दिन वियायाम करते थे, इसके लिए समय उनके पास निकल आता था, मनुरंजन के लिए भी कुछ समय निकाल लेते थे, और गांधी जी भी कम वियस्त नहीं रहते थे, दर्शनार्थियों की भीर तो उन्हें घेरे ही रहती, मुलाकातियों का भी ताता लगा रहता, देश विदेश के अनेक पेचीदे मामलों पर विचार विन में होता, अखबारों के लिए लेक लिखे जाते, किन्त फिर भी न तो गांधी जी की प्रातना सभाव में के समय में हेर फेर होता, और न उनके प्रातह भ्रमण में ही बाधा होती, तो गांधी जी जो है प्रातना सभाव और प्रातह का जो भ्रमण पे जाते थे, इन चीजों को ज़्यादा महत्वपूर्ण समझते थे, कितना भी मुलाकातियों का भीड हो, चाहे लोगों से विचार विमर्ष करना हो, लेक में अवश्य जाते थे, सुबह समय पे अवश्य ही पूजा करते थे, और प्रातह काल गुरूम ने भी अवश्य ही जाते थे, तो ये दो व्यक्ति जो व्यस्तत्म व्यक्तियों में से, महान व्यक्तियों में से एक थे, पर किस तरह अपने आवश्यक काम के लिए समझे हो, यही नहीं दुनिया के कोने कोने से भेजे गए पत्रों का जवाब भी वे अक्सर हाथ से ही लिख कर भेजते थे वो जमाना था जब हाथ से ही पत्र के जवाब वो लिख करके भेजते थे प्रिंट करके नहीं भेजते थे टाइप कराके नहीं भेजते थे यानि उसके लिए भी वो समय निकाला करते थे गांधी जी और डेहरू जी दोनों का जीवन प्रमाणित करता है कि यदि हम अपने समय को सोच समझ कर विभाजित कर लें और फिर उस पर द्रढ़ता से आचरण करें तो कठोरता पूर्वग पालन करें अपना जो हमने समय का विभाजन किया है अपना टाइम टेबल बनाए समय सार नहीं बनाई है उसको तो अपने निश्चित व्यवसाई के अतिरिक्त भी अन्य अनेक कारियों के लिए हमें परियाप्त समय मिल जाएगा यानि जो हमारा रो परिष्ट और जागरूक अवश्य रहना पड़ेगा इसके लिए हमें लगातार प्रयत्न करने होंगे जागरूक रहना होगा तभी हम इस तरह के समय नियोजन के द्वारा अपने सभी कारियों का संबादन अच्छे से कर सकते हैं किसी ने ठीक ही कहा है समय धन के समान है अत धन तो आता जाता है किन्तु गया समय फिर वापस नहीं आता समय का बजट बनाना जिसने सीख लिया उसने जीने की कला सीख ली सुख और सम्रद्धी के भंडार की कुंजी पराप्त कर ली इसका मतलब है कि किसी जानकार व्यक्ति महान व्यक्ति विचारवान व्यक्ति ने क कहा है कि समय धन के समान है, जेसे धन हमारे पास अगर तुमारे पास 10 रुपे आते हैं, तो तुम कैसे करते हो, कोई चीज जाते हो बस 10 रुपे में मिली और खरीद लिये, फिर दूसरी चीज देखने का मन किया, तो ऐसा नहीं करते, पहले ही तुम यह सोच लेते हो दो रुपे की चॉकलेट लेंगे फिर पांच रुपे की लेज लेंगे फिर दो रुपे का फुगा लेंगे ऐसे करेंगे फिर एक रुपे का वाला गेम खेलेंगे इस तरह की चीजें तुम लोग पहले ही तैयार कर लेते हो, कि इस 10 रुपे को हमें कैसे अधिक से अधिक काम इस से कर सके, इसके लिए कोई तुम्हें सिखाता समझाता नहीं है, लेकिन तुम खुद ही डिसाइड कर लेते हो, कि इस 10 रुपे में तुम कैसे अधिक से अधिक काम अपने मन का कर सकते हो, वैसे ही रख लें तो जो है हमारा काम बन सकता है समय नियोजन का कारण क्या है धन तो आता जाता है किन्तु गया समय फिर वापस नहीं आता जैसे कि अभी हम लोग दिसंबर 2020 में थे एक महीना पहले क्या हम कुछ भी कर ले तो वापस दिसंबर 2020 आएगा नहीं आएगा तो धन जो है आज 10 रुपे हैं चलो हमने खर्च कर दिये हो सकता है 2-4 दिन बाद फिर हमारे पास 10 रुपे आज हैं आही जाते हैं 10 की बज़ाए 50 आ सकते हैं लेकिन समय कुछ भी करें वापस नहीं आता है इसलिए समय का बजट बनाना हमें सीखना ही चाहिए तभी हम अपने बजट बज़ाना जिसने सीख लिया है ये समझ लो कि उसे जीना आ गया है उसने जीने की कला सीख लिए और जो इस तरह से सीख लिया अपने समय का नियोजन सीख लिया or समय को सही तरीके से खर्च करने लग गया उसके जीवन में सुख और समृध्धी का भंडार आना ही है उसकी चाब भी मिल गई उसको, कि उसके जीवन में आगे सम्रिद्धी भी आएगी, और सुख भी आएगा, यानि आनंद भी आएगा, उसके जीवन में वो खुश ही रहेगा, हम जीवन में क्या चाहते हैं, सुख, सम्रिद्धी, शांती, यही न, किन्तो ये चीजें तभी मि सकती हैं जब हम इनको पाने का निरंतर प्रयास करते चले हम निरंतर प्रयास करेंगे तभी ये चीज़ें मिलेंगे ये नहीं कि दोड़े, 10 मिनट तो दोड़े खूपतेज फिर लेट गे तो चार घंटे लेट गे ऐसा नहीं प्रयास हमें निरंतर लगातार करना होगा तभी हम अपने जीवन में इन तीनों चीजों को सुख सम्रधी और शांती को पा सकते हैं यदि हम व्यायाम के लिए चिंतन के लिए अध्ययन के लिए समय नहीं निका पाएंगे तो हमारा तन्मन कैसे स्वस्थ और सबल बन सकेगा व्यायाम यानि कि जैसे तुम लोग जो कसरत करते हैं करते हो योगा है योगा डे के दिन सिखाया जाता है क्लासेज में से ऑनलाइन में भी सिखाया जा रहा है अभ्यास करते हैं पिटी करते हैं ये सारी चीज पर अगर हम सोच विचार करें, तो उसको चिंतन करते हैं, ये भी हमारे लिए बहुत जरूरी है, वियायाम हमारे शरीर के स्वास्थी के लिए जरूरी है, उसके बाद अध्ययन हमें आगे बढ़ने के लिए, ज्यान पराप्त करने के लिए, शिक्षा पराप्त करने के लिए आवश्यक है तो इन तीन चीज़ों के लिए अगर हम समय नहीं निकाल पाएंगे तो हमारा शरीर और हमारा मन स्वस्थ नहीं रहेगा और ताकतवर भी नहीं बन पाएगा यानि इन तीन चीज़ों के लिए हमें समय निकालना आवश्यक है तभी हमारा तन्मन स्वस्थ और रखता है विशम परिस्थितियों में भी हम अपना संतुलन कैसे बनाए रख सकेंगे विशम परिस्थितियां यानि जब परिशानियां दुख तकलीफें आती हैं जैसे कि अभी पेंडेमिक आया यह जो एक साल भी चल ही रहा है COVID-19 इन परिस्थितियों में भी हम अपना हैं और हमारा कोई काम भी बादित ना हो तो ऐसा संतुलन अगर हमारा शरीर और मनस्वस्त नहीं होगा तो हम नहीं बनाए रख सकेंगे अतह जीवन को सही अर्थ में सफल बनाने के लिए यह आवश्यक है कि हम इन सभी की साधना में रोज कुछ न कुछ समय लगाएं यह त मैं बाटा था उसमें एक एक घंटे रख दिये थे व्यायाम के लिए और चिंतन के लिए और चार घंटे अध्यायन के लिए फिर अगले दिन हमें ऐसा लगा कि व्यायाम के लिए मैं थोड़ा बढ़ाना चाहिए तो हम उसमें वो बदलाव भी करें लेखा जो खा करेंगे मतलग परिक्षन करते रहेंगे कि हमारा जो ये समय का विभाजन था, ये पूरी तरह से सही था, या इसमें कुछ बदलाव की जरूरत है, अगर सकारात्मक बदलाव की जरूरत है, तो उसे भी हमें करना चाहिए, वस्तुतह जो समय की कद्र करना सीख गया, समय के महत्व को ज अपना समय विभाजन, जितना शिग्र कर लें, उतना ही अच्छा होगा, क्योंकि किसी मनीशी नय चेतावनी पहले ही दे रखी है, कि समय और लहरें किसी की प्रतीक्षा नहीं करती, मतलब सुख और सम्रदी हमें भविश में चाहिए, भविश यानि कब, जब तुम बड़ होगे, जब कोई भी बच्चा बड़ा होता है, तब उसको अपने जीवन में सुख और सम्रदी के आवशेकता होती है, छोटा बच्चा, पांच साल से कम का बच्चा, तो अपना समय विभाजन स्वयम नहीं कर सकता, आठ दस साल की उम्र में, यानि कि जितने जल्दी, आठ में, दस में, बारह में, हम अपना समय विभाजन अच्छे से कर लेंगे, और उसका पालन भी अच्छे से करते रहेंगे, तो जो आगे का दस बारह साल है, उसमें हम इस काबिल बन जाएंगे, या हमारा अपने जीवन को ऐसा बना लेंगे, बना पाएंगे, कि हमारे जीवन में सुखर सम्रद्धी रहेगी इसके लिए विद्वान ने पहले ही कहा है चेतावनी दे रखा है कि समय और समुद्र की लहरें किसी का इंतजार नहीं करती हैं हम चाहे सुबह उठें चाहे सोय रहें सुबह का 6, 7, 8, 9, 10 सब बजता ही है ऐसा नहीं है कि समय इंतजार करेगा कि अभी उठेगा जब उठेगा तब सबेरा होगा ऐसा नहीं होता है वैसे ही समुद्र की लहरें जो है आती हैं और जाती हैं कोई उसे मुद्र किनारे उन्हें देखने को खड़ा हो अथवा ना हो वो प्रतिक्षा नहीं करती है वयस्कों की अपेक्षा विद्यार्थियों के लिए समय पालन का कई कारणों से अधिक महत्व है विद्यार्थियों को एक लंबा जीवन जीना है और सफलता की उंची से उंची मनजिलें तै करनी है इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं वयस्कों की अपिक्षा विद्यार्थियों के लिए समय का पालन करना कई कारणों से अधिक महत्व तो क्यों रखता है क्योंकि वयस्क जो हैं जैसे तुम्हारे आसपास जो हैं पिता जी चाचा जी मामा जी जो भी उनकी एक दिन चर्या उनके कार्यस्थल से तै हो जाती है चाहे वो मजदूरी करने जाना हो चाहे ऑफिस जाना हो चाहे कहीं भी जाना हो चाहे किसी फैक्टरी में काम करने जान उनका एक समय नरधारित होता है कि इतने बज़े से इतने बज़े तक उनको काम करना है, तो वो काम तो उनको करना ही होता है, जाने के लिए उससे पहले की तयारी भी उनके लिए आवश्यक होती है, तो वो एक समय के समय सारणी में बंध ही जाते हैं, उनकी ड्यूटी पे नि इवन में ठीर सारे काम नहीं करते, एक ही काम करते हैं, तो एक ही काम करने के वज़े से उनको ज़्यादा मुश्किल नहीं होता अपना समय नियोजन करने में, और थोड़ी आदत भी बन चुकी होती है उनकी, लेकिन विद्यार्थियों के लिए क्या होता है, विद्यार्थी है तो project भी बना के लेके जाना है, अपने सभी रिش्टे दारों से भी कैसे मिलना है, बात करना है, सीखना है, यानि उनके जीवन में कारियों के विविधता ज़्यादा है, और उसकी आदत कम है, समझ कम है, तो इसलिए उनको समय पालन का उनके लिए जादा महत्तु है उसके अतरिक्त उनका शरीर अभी पूरी तरह से विक्सित हुआ नहीं होता है वे जिस तरह के अभ्यास एक्सरसाइज, प्राणायाम या योगा जो कुछ भी अपने आदत में शामिल है वो करते हैं उसी पर उनके शरीर का विकास निर्भर करता है उनके भोजन पर उनके शरीर की शक्ती जो है कैसा होगा मजबूत होगा या नहीं होगा यह चीज निर्भर करता है तो इधर तो शर दिशाओं में विकास करने की आवश्यक्ता होती है, इसलिए विद्यार्थियों के लिए समय पालन का ज्यादा महत्व होता है, उनका जीवन भी आगे लंबा जीना होता है, अब जो 40 साल का व्यक्ति हो गया, क्या पता उसको 20 साल जीना है या 50 साल जीना है, कुछ निपता, बच्चा है उसका तो निश्ची थे कि कम से कम 50-60-70 साल तो भी और जीना है उसको तो लंबी जिंदिगी के लिए तयारी हम पहले से अगर अच्छे से करें और अपनी जिंदिगी कुछ शुरुआत से ही हम अच्छा बना लें तो आगे हमारे जीवन में तनाव कम होगा उसे स अच्छ दूर भी बने अगर पर एक अच्छा इंसान तो शायद सब बनेंगे तो इसलिए कौन किसको क्या करना है यह किसी को नहीं पता न बच्चे को न शिक्षक को न उसके माता पिता को वो जिस तरह का अपना समय नियोजन करेगा अभी विद्यार्थी जीवन में उसका आगे का जीवन उन ही बातों पर नरधारित होगा और दूसरी बात यह है कि विद्यार्थी जीवन में ही यानि जब अभी पढ़ाई कर रहे हैं यानि 10 साल से लेके 20 साल तक की उमर में ही हमारे जीवन में जो हमें आदते ही पढ़ जाती हैं वे पूरी जिंदगी हमारे आसपास के लिए तुम लोगा जो देखते होगे उसमें देख सकते हो कि कुछ बच्चे जो है कुछ गंदी आदते हैं पकड़ लेते हैं कोई पाउच खरीद के खाने लगता है बुढ़े होते तक मरते तक छूट नहीं पाता उसका वैसे ही अगर हम वियायाम करने की आदत डाल लें अगर हम दूद डेली सुबह पीने की आदत डाल लें तो शायद जीवन भरना चूटे तो ये चीज़ें हैं अच्छी आदते हैं अगर इसी उम्र में हमने डाल लें समय नियोजन के साथ अच्छी दिन चर्या आपनी निर्धारित कर ली तो आगे पूरा जीवन ह हमारा अच्छा रहेगा विद्याले में चात्रों को समय तालिका दी जाती है सभी विद्यालें में समय तालिका दी जाती है जिसमें कि ये निर्धारित होता है कि किस समय विद्याले पहुंचना है फिर प्रार्तना करना है प्रार्तना के बाद सुविचार का समय आता है सु से करके 5-6 घंटे जो स्कूल के होते हैं उनके लिए समय नरधारित शिक्षकों, प्रधानाचारियों, प्रधान पाठकों द्वारा कर दिया जाता है, तो उतने समय में सभी बच्चे उस समय तालिका के अनुसार ही कारिये करते हैं, 18-19 घंटे जो बचे वे छात्रों के लिए स्वयम विवेक पुर्ण उपयोग के लिए रहते हैं, यानि अपनी बुद्धी से उनको बाकी के 18-19 घंटों का उपयोग अपने जीवन के लिए करना है, यदि वे इस समय का सही उपयोग करें, तो उनको क्या, 5-6 घंटे तो स्कूल ने नरधारित कर दिया, विद्याले मे हो गया, अब जो 18-19 घंटे बच रहे हैं, वो उन्हें अपनी समझ के अनुसार उपयोग करना है, इसका अगर वे सही उपयोग करें, तो केवल परिक्षा में अच्छे अंकों से उतिर्ण ही नहीं होंगे, बलकि सामाजिक, साहितिक, सांस्कृतिक कार्यक्रमों, तथा खेल व्यायाम आदि के लिए भी परियाप्त समय निकाल सकेंगे, समय तालिका बनाने के बाद उसका द्रिढ़ता और निष्ठा के साथ पालन करना भी आवश्यक है, अब ऐसा नहीं है कि हमने कागज पर लिखतो दिया, 18-19 घंटे, मैं एक घंटे ये करूँगा, दो घंटे ये करूँगा ऐसे, इस समय समाजी गतिवधियां करनी है, इस समय साहित्य के पुस्तकें पढ़नी है हमें, इस समय डांस का प्रैक्टिस करना है, लिख के रख दिया, हो गया, ऐसा नहीं होता है, सिर्फ समय तालिका बनाना ही नहीं होता है, या फिर बना लिया है, आज पालन क काम का नहीं होगा वे काम का तभी होगा जब हम द्रिणिश्ट मिश्चन यानि कि यह करना ही है रोज प्रति दिन करना है और कभी भी अपने मन में यह नहीं सोचना है कि इसको करने का बड़ा नुकसान है रही सारे लोग खेल रहे हैं और मैं बेटके पढ़ रहा हूं घर मन में हमा अपनी नकारात्मक भाग ला रहे हैं ये भी नहीं निश्ठा भी होनी चाहिए उसके प्रति कि मैं जो कर रहा हूं वही सही है और यही करना हमारे भविश्य के लिए जरूरी भ मिलती है समय नश्ट करता रहे करे न कोई काम समय कोई काम जीवन मुश्किल हो तभी जीवन मुश्किल हो तभी मिले न फिर आराम यानि ऐसा वालक जो अपने समय को बर्बाद करता रहे किसी भी काम को सही से न करे तो उसका जीवन क्या होगा? आसान नहीं होगा, मुश्किल होगा और फिर उसके बाद क्या है? पूरी जिंदिगी उसको आराम कभी भी नहीं मिल पाएगा तो इसलिए हमें समय का सदुपियोग करना ही चाहिए समय का नियूजन करना चाहिए एक टाइम टेबल बना के उस हिसाब से काम करना चाहिए ऐसा आगर हम करेंगे तो हम अवश्य ही सफल होंगे समय बड़ा बलवान है, पलके जपके शाम है समय कभी ठहरता नहीं, दो पलको सुस्ताता नहीं जो समय से कदम मिलाता है वो उचे शिखर को पाता है समय की जिसने कदर की वही जीवन सुख को पाता है तो इस तरह से समय क्योंकि किसी के वश में नहीं है, हम अगर सोई रहेंगे तो सोते सोते शाम हो जाएगी, समय किसी के लिए रुकता नहीं है, आराम नहीं करता है, इसलिए समय तो हमारे लिए नहीं रुकेगा, हमें कदम बढ़ा कि समय को पकड़ना है, तो समय के साथ अगर हम कदम मिलाएंगे तभी उचे शिखर को पा सकते हैं और समय की जिसने इज्जत करी समय का सम्मान करा वही जीवन में सुख को पाता है तो मैं आशा करूंगी कि सभी बच्चे इस पार्ट को पढ़ने सुनने के बाद समय का कदर अवश्य करेंगे और अपनी एक दैनिक समय सा पार्णी बनाकर उसका पालन करेंगे अब आप लोगों के लिए ग्रिह कारिये कि ये कुछ प्रश्न हैं जो पुस्तक से ही हैं इनको करके शेयर करेंगे सभी पहला है आप पठन पाठन के लिए अपने समय का नियोजन किस प्रकार करते हैं एक रूपरेखा बनाईए इसमे आपको सुबह आप जितने बज़े उठते हो उस समय से शुरू करना है और रात को जितने बज़े सोते हो उस समय तक पूरा रात को कितने घंटे सो रहे हो ध्यान ये रखना है कि 24 घंटे में सोने का समय 8 घंटे से अधिक नहीं होना चाहिए अब दूसरा है समय और लहरें क कभी ऐसा हुआ होगा शायद सभी की जिंदगी में कभी न कभी ऐसा होता है कि वो आलस किया समय का ध्यान नहीं रखा कोई भी ऐसी इंपोर्टेंट चीज आवश्यक कारिय या फिर आवश्यक बात जो वो करना ही चाहता था लेकिन उसको वो उससे छूट गया हो ना कर पाया ह तो उसके बाद बाद में पच्टाते हैं तो ऐसी कोई भी घटना जो तुम्हारे स्वयम के साथ हुए हो इसका वर्णन करना है तीसरा है अपने आसपास के परिवेश में ऐसे लोगों के बारे में बताए जिन्होंने कठिन परिस्थितियों के बाद भी समय की कदर करके अपनी पहचान बनाई ऐसा कोई न कोई व्यक्ति हमारे आसपास अगल बगल अवश्य ही होता है कोई जो जिसके पास पैसे नहीं होते पढ़ाई के लिए या फिर कोई भी काम करने के लिए मुश्किल वक्त होता है कुछ ऐसा फिर भी दिक्कतों के बावजूद उन से लड जार रहा है अपने महनत के बल पर तो वह भी एक सफल इनसान है तो ऐसा जो भी आपके आसपास अगल बगल में हो कोई भी हो सकता है आपके पिता जी हो सकते हैं तो उनके बारे में आपको लखके भेजना है समय की कदर न करने पर लोगों को कौन-कौन सी परिशानी हो सकती है ये अपने साथियों से चर्चा करने के बाद लिखना है समय की कदर अगर नहीं करेंगे तो हमें क्या परिशानी हो सकती है अपने जीवन में माल लो परिक्षा का समय निर्धारित है और अब सोते रह गए परिक्षा में टाइम पर नहीं पहुंचे और परिक्षा का अंतिम पुरा निकल गया पेपर खतम तो क्या परिशानी होगी दुबारा फिर देना पड़ेगा न पेपर इसलिए तो इस तरह के ही उदारण आपस म बात करना है और उनको लिखना है फिर पांचवा है समय धन के समान है यानि जैसे धन हमारे लिए जरूरी है जीवन के लिए वैसे ही समय भी हमारे लिए जरूरी है इसको भी सोच समझ कर व्यतीत करना है सोच समझ कर खर्च करना है इस प्रसिद्ध वाक्य के संबंध में नहीं है, जो व्यस्तताओं के बीच भी उन कारियों को न कर पाए, जिसे वह करने पर उतारू है, जिसे करना वह अनिवार्य मानता है, आपने भी ऐसा किया होगा, उस कारिय के बारे में लिखिए, कौन सा ऐसा काम है, जो कि कितना भी व्यस्त हो, कितना भी जरूरी हो, कितना तोही समय की कमी हो पर फृर भी तुम उसको करना ही चाहते हो जैसे कि भो जन करना कभी भूलते हैं क्या हम लोग भोजन कितने भी व्यस्त हो, खड़े-खड़े कर लेंगे, दोड़ते-डौड़ते चलते चलते उठा के पूरा एक बार में मुझे रख लेंगे लेकिन भूलते कभी नहीं हैं तो इस तरह से ये सारे प्रशन ग्रिह कारे के करने हैं और मैं आशा करती हूँ कि आप सभी अपने समय का नियोजन अच्छे से करेंगे और अपने जीवन में आगे सफलता को करेंगे